आप लोग जैसे बताएंगे उसके अकॉर्डिंग मैं वीडियो बनाऊंगी तो अभी तक मेरे पास कोई रिस्पॉंस नहीं आए हैं तो अभी तो नहीं आएंगे सो मैंने सोचा कि basic से हम start करते हैं जो की BFC वालों के लिए भी beneficial रहेगा और जो NETS LAT और ICR, JRFSR वगरा के तयारी कर रहे हैं उनके लिए भी सही रहेगा तो जो हमारा net का जो हमारा पूरा syllabus है उसके according हम तयारी करना सुरू करेंगे वन वाई-वन हम सारे जो टॉपिक्स हैं वो कभर करें गे और वैसे भी जो टॉपिक है वो भी हमारे मतलब टेक्स्टाइल हो या एनी अधर सबजक्ट कोई भी सबजक्ट हो उसमे सारे é weapon ऐसे ही होते हैं कि अब यह कोशीन नहीं पूछ देंगे पूछेंगे तो मतब बेस से ही पूछेंगे ना जो आपने ग्रेजुएशन से स्टार्ट किया है बीसी में जो पढ़ा है दैन एमसी में जो पढ़ा है जो अब पढ़ रहा है वही कोशन्स पूछे जाते हैं बस थोड़ी सी टेक्निक आपको डीप नॉलीज होनी चाहिए और थोड़ा सा टेक्निकल घुमा के बिल्कुल कोशन्स देते हैं जिससे आप लोग को थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाती है आप समझ नहीं पाते हैं और आंसर आपके गलत हो जा देन हम बनवायन टॉपिक कवर करेंगे नेक्स वीडियो में ओके सो लेट कटी स्टाइब तो बिफोर स्टार्टिंग माई वीडियो फिर्सली आई वांट तो नो तो आल आफ यू कि यह लाइक आप टेक्स्टाइल पढ़ने जा रहे हैं तो वाट इस टेक्स्टाइल एनिया आई थिंक तो ओनलाइन तो मैं लेनी रही हूं क्लास तो मुझे यह अंसर देना होगा अफ कॉर्स आउग सो एक स्टाइल ईस एए तकैंड आज होवन ने टेट नॉट Karl चॉंटे देट क्लॉध और नॉन वं एक स्टाइल है वह व evolution Design suck इंटरलेस्मेंट आफ किस आप इंटरलेस्मेंट आप यान करने से जो भी फैब्रिक मैनुफेक्ट्चर होगा वो टेक्स्टाइल की केटेग्री में ही आएगा देन निटेड निटेड मतलब क्या होता है इंटर लूपिंग आफ तू तू और और लूपिंग आफ तू सेट आफ यान डनोंटेड क्या होता है बाइन नॉटिंग प्राउसे जो हम जिस से अंभान टू नाट नॉटिंग प्रोससे से जो भी फैब्रिक या कोई मतलेक्ल एक लेयर ओफ फैंग्लोथ की जो त्यार होती है वह तैनओ अट फैब्रिक दिन पुराना है थोड़ा डिफरेंट भी टेकनिक इसकी रहती है, तो टफटेट का जो हमारा फैब्रिक बोल सकते हैं, या माटीरियल बोल सकते हैं, जो बनके देखा है, तो वो थोड़ा सा गुच्छेदार, थोड़ा सा फलफीनस होता है, उसके कपड़े में, तो जो लाइक आपने घर पे देखा होगा, हमारे जो वो, सॉरी, गलप्स वगएरा होते हैं, स्वेटर्स होते हैं, वो फट जाते होंगे, तो दादी मा लोग उसी से यार निकाल के, उसी की डार्निंग, रनिंग स्टिच से करके उसको भर देती हैं, तो वो टेकनिक आती है, तो उसमें टेकनिक में भी दो-तीन टेकनिक होती है, तो फ्र्स्ट मैंने बताई जो हम लोग घर में डारनिंग एस टिच करके उसको होल को भर के फिर उसको री उसके री श्री यूस कर लेते हैं वो एक ये टैकनिक वह हो ही और बाकी दूसी टेगनिक है एक उसकी डिल आती है उससे अपडाउन अपडाउन फैबरिक में अपडाउन अपडाउन करते तो उससे पूरा लाईक फर टाइप का उसमें فर्मेशन होता है तो वह जो हमारा वह को दो तक भाइस हो रहा इस हमें को लिए। इंफसे प्रेक्षीन के लिए मास्क पहन रहे हैं गलम पहन रहे हैं डॉक्टर्स एपरेंस पहनते हैं और क्या होता है शू कवर पहनते हैं और देखें नॉन वूबन इस अब बास टर्म जो अब इस समय बहुत ज्यादा यूज़ हो रहा है क्योंकि यह बायो डिग्रेडेवल होता है इससे कुछ भी हामफुल नहीं होता इंवर्मेंट को सो क्या है है क्या है इस सभी होता है यह भी आज कंः जो पर आप यह उधाब से कृइट रहाद माईज़ उंबन आप झालेजे Sig教ur Park जो दियुग बन टेक्साइल है ट्रडीशनली मेन प्वून फैबरीक जैसे बताया मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग तो उसका आप-डाउन उप-डाउन करके ही फैबरीफ फॉर्मेशन होता था तो यह ट्रीशनली इसका जो मतलब है वूवन फैबरीक ही इसका मतलब है इसका मतलब ही वीव होता है तेक्सटाइल इसमेड फॉर्म फाइवर और अधर एक्स्टेंडर लीनियर माटियल सच थ्रेड और यार्ण दिन वैरियस केटेगरी आफ टेक्स्टाइल इंक्लुड़ वन क्रोचेट क्रोचेट अब जानते हैं क्रोशिया से जो हम पूरा बनाते हैं तो हमने यह हमने बेसिक इंफॉर्मेशन पर बेसिक नॉलिज हो गई हमको वाट इस टेक्स्टाइल टेक्स्टाइल के बारे में देन हम आते हैं हमारा जो हम टॉपिक्स जो हम कवर करेंगे डूरिंग अवर वीडियोज सो फर्स्ट वन अपना सबसे पहला टॉपिक जो टो में लोगों का फाइवर यांगे यार आएगा वी वाएँगे फैब्रिक आएगा एक यह उसका तर्मेशन पढ़ेंगे कि क्या है यह सब कुछ दिन classification of fiber यान पढ़ेंगे दिन identification of fiber and weep पढ़ेंगे देन second topic is manufacture sorry the second topic is manufacturing process of major natural natural and manumet fiber sorry manufacturing process of major natural and manumet fibers properties and their end uses यह पढ़ेंगे हम second topic में देन third topic जो है हमारा उसमें पढ़ेंगे different method of different method of fabric constructions different method of fabric construction like अभी जैसे हमने देखा woven up and down up down मैंने बताया आपको then knitted non woven and non woven and dufted then their properties and end use end use मतलब then हम लोग जब बना के fabric जब हम लोग का आपको then four topic is textile finishes टेक्स्टाइल फिनिशेज जो टेक्स्टाइल फिनिशेज हम देते हैं जो protective clothing हमारी होती है उसमें finishes देते हैं जिससे हमारे protection होती है तो उसको हम पढ़ेंगे classification of textile finishes processing of textile finishes and purpose of finishes then fifth topic में हम पढ़ेंगे dyeing and printing तो dyeing and printing में क्या पढ़ेंगे कि different type of dyeing and printing कोई एक तो टेक्निक है नहीं like हम tie and dye में ही देख लें कितने variations होते हैं कितने अलग-अलग designs होती है वैसे उसमें क्या होगा dyeing and printing में क्या आएगा classification method of block printing tie and dye आएगी block block printing आएगी batik printing आएगी then हमारी आएगी roller printing आएगी screen printing आएगी और क्या आएगी देन हमारी discharge printing आएगी और heat transfer printing आएगी आजकल डिजिटलाइजड चल देए printing डिस्टलाइज प्रिंटिंग भी हम पढ़ेंगे उसके उसके अंडर तोपिक अपना क्या है traditional textile of India traditional textile में क्या आजाएगा इंडिया इंडिय तोथा निहें हर एक अलाग अलग अलग सिटी अलाग अलाग embroidery के लिए वह नंइ उसके अलगą अलग embroidery पढ़ेंगे आजम ऊसके अलगा प्रिंटेंटल पढ़ेंगे Londres पढ़ेंगे टक्स पढ़ेंगे identification on the basis of fiber content and techniques motif color and design इतना हम पढ़ेंगे traditional textile में देन 7th one है हमारा textile testing and quality control after manufacturing the after manufacturing the cloth पूरा raw materials जो manufacturing का process होता है उसके बाद जो हमारी testing होती है हम ऐसे तो बना के नहीं direct market में कर देंगे तो उसमें जो उसकी process होती है उसको हम बोलते है quality control इसमें क्या हम पढ़ेंगे इसके इसमें पढ़ेंगे what is the need of testing sampling method sampling method होता है different type of sampling methods होते हैं वो पढ़ेंगे technique of testing fibers पढ़ेंगे yarn पढ़ेंगे fabrics fabrics and garments इस सारा चीजे हैं इसमें cover करेंगे और क्या cover करेंगे टेस्टिंग of color fastness shrinkage then pilling and gsm of fabrics इस सारा हम इस seven topic में cover करेंगे then eighth one is textile and environment textile and environment कैसे correlate कर सकते हैं like textile हमने non-woven fabric हमारा कैसे बन रहा है क्यों बन रहा है mean इसलिए बन रहा है क्योंकि हमारा जो normal textiles हम use कर रहे हैं उसमें हम different different dyes use कर रहे हैं कुछ-कुछ dyes है chlorine chlorine dyes है acidic dyes है कुछ-कुछ dyes हैं वो हमारे environment को बहुत indirectly harmful हैं हमारे environment के लिए तो हम यह सब पढ़ेंगे कि कौन से मतलब environment को harm कर रही है कौन सी bandadize है जो बिल्कुल नहीं use हो रही है industries में and eco-friendly textiles कौन से है contamination and effilient treatment effilient treatment हमारा आजकल water recycling का wastewater recycling का आजकल इंडस्टीज में बहुत चल दा है दन इको लेवल इंड इको मार्क्स यह सारा हम टेक्स्टाइल इंवार्मेंट में कवर करेंगे देन नाइन नाइन टॉपिक is sorry nine topic is recent development in textile and apparens तो recent developments क्या है हमारे textiles में nano textiles आने लगा है technical textile हो गया है जो अब technical textile में बतारी हूँ technical textile में भी हमारे 12 fields होते हैं वह सारा इसलारेंगे जीरो वेस्ट रिजाइणिंग पढेंगे अफ्साइgnand recycling पढ़ेंगे इंट एंट नुट्र ग लास्ट वन टैन्स है उमरा डिसमिय कई शुक्रवें सर्वें फ्रोर्ड के तीममढ़ा चूब सरवी कैन गॉंुर्थ quantitative qualitative analytical and action research इसारी research methods हम 10 topics में cover करेंगे यह तो हो गया हमारा यह topics वह हैं जो textile scandal में आते हैं दन हमारे यह कुछ और topics हैं तो April designing में आएंगे यह 10 topic और हैं यह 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 टेन topic and these one यह सारे मिला के यह पूरा course cover कर रहे हैं हमारा besc से तक हमने जिद्ना भी पड़ा हूए और भी हम पढ़ रहे हैं वो सारा टॉपिक सारा इसमें कावर हो रहा है और यह अपने पासост Sendhi आईहे मैंने सारा नेट पर सर्च किया है यह जोनेध की एंसरी जो高 ने अप्लोड किया हुआ है जो स्लेबस उसके अकॉर्डिंग मैंने ये बनाया हुआ है सो अभी हमने ये डिसकस कर लिया अब हम नेक्स क्लास में बन बाइवन एक एक टॉपिक हम डिसकुशन करेंगे ओके सो कीप लेर्निंग कि स्टे होम एंड सेफ थैंक यू